कल कौर से देखा मैंने एक आम कपेड तब जाकर समझाया कि एक आम आगमी और आम एक जैसे हैं। आम भी आखिर तब तिकता है जब अपनी जड़े पकड़े रखता है। चाहें जितनी भी कथिनाई आए या आए तूफान अपनी टैनी को जो ना छोड़े वो बनता है महान। जिन्दगी भी कुछ ऐसी ही है जब तक आपके परिवार से दोस्तों से रिष्टेदारों से जुड़े रहते हैं तार। तब तक जिन्दगी की हर मुश्किल हो जाती है असानी से पार। ये वो डाल और पत्ते हैं जो तूफानों का डटकर मुकावला करते हैं ताकि आप कहीं गिर ना जाओ। ये तूफानों से तुम्हें बचाते हैं जिन्दगी की नई सुभा दिखाते हैं। इस तूफा में जो फल अपना बेस जोर से पकड़े रहते हैं वो सर्वाइव कर जाते हैं। और जो इस मुश्किल घड़ी में धीले पर जाते हैं वो नीचे गिर जाते हैं। जब आदमी काम्याब हो जाता है तो पक्के फल की तरह उसमें भी घमंड आ जाता है। पर शायद वो भूल जाता है कि जिन्दगी का दस्तूर है जो जितना पक्का होगा दुनिया उसे उतारने के लिए उतने ही पत्थर मारेगी। जो फल पकने के बाद अपनी बुनियाद भूल जाता है वो फल जब जुमी पर गिरता है तो फड़ जाता है। और ना तो फिर वो खाने के काम आता है और ना भगवान को चड़ाने के काम आता है। जो फल अपनी बुनियाद नहीं भूलता है, वो सुरक्षित तरीके से उतार लिया जाता है दूसरों के काम तो आता है, साथ ही मुँ मांगे दाम भी पाता है इसलिए एह मेरे दोस्त कभी अपनी बुनियाद को न छोड़ना, उसे मजबूती से पकड़े रखना और अपनी बुलंदियों पर कभी घमन मत कर तुफान सभी को परकता है, प्रयांत में वही खड़ा रहता है, जो अपनी बुलंदियों को जोड़ से जगड़े रहता है